तो दोस्तों 3D printing technology दिन पे दिन बढ़ते ही जा रहा है। इस समय जो 3D printer manufacturer company है बहुत सारे एक महीना, दो महीना या तीन महीने के बाद बाद नया नया जो 3D printer है वो लॉन्च कर रहा है। ऐसे में जो ऑडियंस होता है यानी कि जो कंज्यूमर होता है उनके मन में बहुत सारे सवाल आते हैं और जब उसको कहीं पे भी सवाल नहीं मिलता है तो यूट्यूब पे आके कमेंट बॉक्स में कमेंट करता है कि हमें इसका सॉल्यूशन कहाँ से मिलेगा। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि मेरे पास दो अलग अलग कंपनी का 3D printer है। एक तो एनेट की तरफ से आने वाला एनेट ई टी फोर प्रो, दूसरा है क्रियलिटी कंपनी की तरफ से आने वाला क्रियलिटी एंडा थ्री प्रो। तो दोनों को मैं काफ़ी साल से यूज़ कर रहा हूँ। तो ऐसे में जो बहुत सारे लोगों के मन में जितने भी क्वेश्चन है मेरे पास आते रहते हैं, तो किसी ने मेरे को कल या परसों ही पूछा था कि आपके पास जो 3D printer है क्या हम उसके ज़रिए वुड यानी कि काठ के ऊपर जो प्रिंटिंग का काम होता है वो हम कर सकता हूँ या नहीं। तो ये काफ़ी कॉमन सा क्वेश्चन है, मेरे पास पहले भी आया था, काफ़ी सारे लोगों ने किया था और मेरे पास दो तीन पहले भी दो तीन जनों ने कमेंट किया था। तो आज के इस वीडियो में आपको क्लियर कर दूंगा कि मेरे पास जो 3D printer है एंडा थ्री प्रो और ई टी फोर प्रो, तो इन दोनों के ज़रिए अगर आप किसी भी काट यानी कि वुड के ऊपर प्रिंटिंग करने जाओगे तो वो नहीं होगा, क्योंकि उसके लिए आपको अलग से मशीन खरीदना पड़ता है, उसको CNC machine बोला जाता है। CNC machine का मतलब ये होता है वो भी एक 3D printer होता है, लेकिन उसका जो काम करने का तरीका है वो अलग होता है, उसका जो प्रोग्रामिंग है वो अलग होता है। तो इसलिए जब आप किसी भी काट यानी कि वुड के ऊपर प्रिंटिंग करोगे यानी कि जो डिज़ाइन होता है वो करोगे तो आपको वुड कटर CNC machine की ज़रूरत होगी और वो आपको अलग-अलग साइज़ का मिल जाएंगे, अलग-अलग मतलब कैटेगरीज का मिल जाएंगे, वैरायटी का मिल जाएंगे। जैसे कि आपका जो टाइम की जो चीज़ है वो भी आपका कम या ज़्यादा होते रहेंगे। तो जिन लोगों के मन में ये आ रहा था कि हमारे पास यानी कि एंडा थ्री प्रो और ई टी फोर प्रो जो है इस कैटेगरी का जो भी 3D printer है इसके जरिए हम वुड यानी कि काट के ऊपर प्रिंटिंग कर सकता हूं या नहीं, तो मैं क्लियर कट आपको बता देता हूं कि इस प्रकार के जो भी 3D printer market में अवेलेबल है उसके जरिए आप काट यानी वुड के ऊपर कोई भी प्रिंटिंग का काम नहीं कर सकते हो। तो अगर आपको अपने काट यानी कि वुड के ऊपर डिजाइन करना है तो आपको वुडन का जो CNC machine है वो आपको लेना पड़ेगा। जिस प्रिंटर के जरिए प्रिंटिंग का काम किया जाता है उसको बोला जाता है थ्री डी वुड करने वाला CNC machine. इस नाम पे आप किसी भी गूगल पे सर्च करोगे तो आपको बहुत सारे ऐसा प्रिंटर देखने को मिल जाएंगे। अगर आप इसके ऊपर पार्टिकुलर वीडियो देखना चाहते हो, इसके बारे में और भी डिटेल्स में जानकारी लेना चाहते हो कि कौन सा जो वुड करने वाला मशीन है यानी कि 3D design के लिए यानी कि काठ के ऊपर डिजाइन करने के लिए जितने भी वुड करने वाले CNC machine market में अवेलेबल है उसमें से कौन सा सबसे अच्छा और सबसे बेहतर है, इसके ऊपर अगर आपको वीडियो चाहिए तो नीचे कमेंट करके आप बता सकते हो। आप, आपको मैं रिसर्च करने के बाद बता दूंगा कि आपको कौन सा लेना चाहिए। अगर, अगर मेरे टच में जितने भी कंपनी का जो कनेक्शन है मेरे साथ, अगर उन लोगों के पास कुछ इस तरीके का मशीन है यानी कि सेल करता है तो उनके पास से जो डिस्काउंट कूपन है उसको भी लेकर आप लोगों के साथ शेयर कर दूंगा। तो नीचे कमेंट करके आप जरूर बताइएगा। तो दोस्तों I think आपको अच्छे से पता चल गया होगा कि हमारे पास जो प्रिंटर है, मैंने जो प्रिंटर पहले मैं रिव्यू कर चुका हूँ, जिसके जरिए मैंने जो बहुत सारे जो टॉयज़ बनाया हूँ और उसके साथ साथ मेरे लैब के अंदर जितने भी चीज़ें की ज़रूरत होती है, चाहे वो बॉक्स हो चाहे वो कुछ अन्य चीज़ हो, तो उसको मैं प्रिंट करता हूँ इस प्रकार के 3D printer के ज़रिए। तो इस तो इस प्रकार के प्रिंटर के ज़रिए आप अपने जो वुड के ऊपर कोई भी डिज़ाइन नहीं कर सकते हो। तो गाइस इस वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और इस प्रकार के और भी वीडियोज़ देखने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। इस चैनल को सब्सक्राइब करके हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you, bye bye.